बच्चों आज हम मरुस्तल प्रदेश में पाए जाने वाले वनस्पती और प्राणी जीवित रहने के लिए क्या करते हैं ये देखेंगे इससे पहले हम मरुस्तल की जलवाईयों किस प्रकार होती है ये समझ लेती हैं क्या आप मेरी मदद करेंगे सामान निताहा रेगिस्थान अर्थात मरुस्थल की जलवाई उष्ण होती है दिन के समय वहां बहुत अधिक तापमान होता है और रातें अक्सर ठंडी होती है हमें मरुस्थल में चारो ओर रेद दिखाई देती है यहां बारिश बहुत कम होती है इसी कारण मरुस्थल में पानी की हमेशा कमी रहती है चलिए अब हम देखते हैं कि यहां रहने वाले प्राणी इस प्रकार की जलवायू में अपने आप को किस प्रकार से ढालते हैं दूसरे शब्दों में वे जलवायू के अनुकूल किस प्रकार बनते हैं आईए देखते हैं, सबसे पहले जानते हैं कि मरुस्तल में किस प्रकार के पौधे और प्राणी पाये जाते हैं, वहाँ पर कैक्टिस जैसे पौधे, अलोवेरा अर्था जिसे धृतक कुमारी भी कहा जाता है उसके पौधे, अकेशिया अर्था बबूल और प्राणीों में साप, चिपकली, चूहा कांगारू आधी यहाँ पाये जाते हैं, अब हम इन प्राणीों का परिस्तिती के साथ किस प्रकार अनुकूलन होता है ये देखते हैं, कैक्टिस नामक वनस्पती में अन्य वनस्पतियों की तरह पत्ते नहीं होते हैं, इस चित्र में क्या आप ये कांटे देख रहे हैं, ये इस वनस्पती के पत्ते हैं, जो कांटों में परिवर्तित हो गए हैं, एकेशिया में भी इस प्रकार के कांटे दिखाई देते हैं, कांटों के रूप में पत्तों के इस रचना के कारण पत्ते कम पानी उत्सर्जित करते हैं, और चारागाह पश इसकारण मरुस्थल के अत्यन तक कम पानी वाले जलवायू में भी ये वनस्पतियां जीवित रह सकती हैं। इसकारण ये पत्ते मूटे और मानसल होते हैं। अधिकतर मरुस्थरिय प्रदेशों में वनस्पतियों की जड़े पानी की खोज में बहुत गहराई तक जाती हैं। मरुस्थर में रहने वाले प्राणी मुख्य तहा दिन में अपने बिलो में रहते हैं और रात के समय सक्रिय रहते हैं। अर्थात वे अपना अन्न रात में खोचते हैं। इस कारण इन प्राणियों को निशाचर कहा जाता है। क्या आप जानते हैं कि उंड को मरुस्थर का जहाज कहते हैं। इसका कारण है इस प्राणी के शरीर की खास रचना। चलिए अब हम उंड के इस चित्र को ध्यान से देखते हैं और पूछे गए इन प्रश्णों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं। उंड की चमडी कैसी है? उंड के पैरों की लंबाई के बारे में आप क्या कह सकते हैं? इस चित्र में उंड का कूबड कहा है? चलिए इन प्रश्णों के उत्तर खोचते हैं। लंबे पैर अत्यन्त तप्त बालू से शरीर के महत्वपूर्ण अवयों के रक्षण के लिए होते हैं। नथुने चमडी की तह से ठके होते हैं। इस कारण बालू अर्थात रेत नाक में प्रवेश नहीं कर सकती। लंबी और मोटी पल के मरुस्थल की रेत से आखों के बचाव के लिए होती हैं। और कूबर अन जमा करने के लिए होता है। इसके आलावा उंट अपने शरीर में विपुलता से पानी जमा करके रख सकता है। इसी कारण उंट अनीग दिनों तक पानी के बिना मरुस्थल में रह सकता है। बच्चों हमने मरुस्थल के प्राणी, मरुस्थल की जलवायू जीने के लिए किस प्रकार से अनुकूलन कर लेते हैं इसे जाना। अब हम बर्फीले प्रदेश में रहने वाले प्राणीों के अनुकूलन के बारे में जानेंगे। क्या आप बता सकते हैं कि बर्फीले प्रदेश की जलवायू कैसी होती है। बर्फीले प्रदेश में अत्यन थंड जलवायू, बर्फ रुष्टी और कभी कभार जोरों से बहने वाली हवा इस प्रकार की जलवायू होती है। ये चित्र बर्फीले प्रदेश में उगने वाले व्रुक्ष का है, इसका नाम देवदार का व्रुक्ष है इस पेड के आकार और इसके पत्यों के आकार का निरिख्षन करें क्या देखा आपने? इसका आकार शंक्वाकार या चोटीदार है यहां पर उगने वाले पेडों को शंकू धरक व्रुक्ष कहते हैं इनकी तहनिया और पत्ते चिकने होते हैं जिसकारण इन पत्तों पर पर्फ नहीं जमती अब तक हम बरफीले प्रदेश के वनिस्पतियों के बारे में बात कर रहे थे क्या आप बरफीले प्रदेश में पाये जाने वाले प्राणियों के नाम बता सकते हैं जैसे द्रूविय भालू, याक, चीता, सिल्वर फॉक्स इस प्रकार के प्राणि बरफीले प्रदेशों में पाये जाते हैं पर सोचिए फिवह वहां किस प्रकार रहते होंगे बच्चों अगर आप ध्यान से देखें तो पाएंगे कि इनके शरीर पर मूटी खाल होती है मूटी खाल अर्थात उन पर घने बाल या हम कह सकते हैं घने रोएं होते हैं जो शरीर की उष्णता को बचाये रखते हैं इन पराणियों के खाल के नीचे चरबी की एक मूटी परत होती है चरबी की ये परत उनके शरीर की गरमी तथा उष्णता को बनाय रखती है इसके अलावा ये चरबी पराणियों को ऊर्जा भी प्रदान करती है द्यार्थी मीत्रों, आज हमने दो चरम जलवायू, अर्थात मरुस्तल और बर्फिली जलवायू में रहने वाले प्राणियों के बारे में अध्यन किया बच्चों, ये प्राणे जिस प्रकार का अन्न खाते हैं, उसके अनुसार भी उनका अनुकूलन होता है चलिए हम कुछ उधारणों के माध्यम से इस बात को समझते हैं अमर बेल ये एक परणहीन वनस्पती है, अर्थात इसमें पत्ते नहीं होते इसी कारण ये वनस्पती अन्य तयार नहीं कर पाती अतह ये वनस्पती अन्य वनस्पतियों से अन्यरस चूसती है विनस फ्लाइट ट्रैप याने कीत भक्षी वनस्पती सैंड्यू अथवा ड्रोसेरा ये वनस्पती कीटक खाती है और अपनी नाइट्रोजन की जरूरत को पूरा करती है यदि हम देखें तो जो प्राणी मांस खाकर जीते हैं वे अपना भक्ष पकड़ने के लिए जल्द गती से दोड़ते हैं जैसे आपने देखा होगा बाग, शेर इन प्राणीों के तीक्षड़ दात होते हैं जिनकी मदद से वे कच्चा मांस फाड़ कर खा सकते हैं आकाश में उड़ने वाले पंच्छियों को देखा है वे कैसे उड़ते हैं? लेकिन दूसरे प्राणी उड़ नहीं सकते ऐसा क्यूं? क्या आप जवाब सोच सकते हैं? चलिए अब हम पक्षियों के उन विशेश्टाओं के बारे में जानते हैं जो उन्हें सहच्चता से उड़ने के लिए मदद करती हैं पक्षियों के शरीर की रचना का निरिक्षन करें इनका शरीर दोनों छोरों पर लंबा और पतला होता है और बीच में फूला हुआ दिखता है ये शुंडाकार ही पक्षियों को सहच्टा से उड़ने के लिए उप्युक्त होता है उड़ने के लिए पक्षियों के पास पंक होते हैं उनके पंक और कुछ नहीं दो पैरों का सुधारित रूप है पक्षियों की हड्डियां खोकली होती है इसी कारण से पक्षियों का वजन अत्यन्त कम होता है और वे हलके होते है पक्षियों के पर भी होते है बच्चों, क्या आपको एक अचरच की बात मालूम है? हवाई जहाज का आकार पक्षियों के शरीर की रचना के आधार पर बनाया गया है आपके लिए एक चुनोती है चुहा कांगारू, पाइन रुक्ष, चीता, तोता, एतादी प्राणियों के चित्र जमा करें उनके अधिवास के बारे में लिखें और उनके किसी एक अनुकूलन के बारे में लिखें जो उन्हें उनके परिवेश में जीवित रहने के लिए मदद करता है सारांश इस वीडियो में हमने देखा कि प्रतिकूल जलवायों के कारण सजीव अपनी जरूरतें पूरा करने के लिए विविद प्रकार के संघर्श करते हैं इसी कारण हमें सजीवों में विपलता से जैविक विविदता दिखाई देती है झाल